हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का दस्तक एकेडमी के चैनल पर। गाइस इस वीडियो में हम सभी फिर से Science के चालीस महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं जो काफ़ी परीक्षा में बहुत बार पूछे गए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास है, ठीक है। तो वीडियो पर आप सभी लोग लास्ट तक बने रहो। आपसे लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, उस क्वेश्चन का आंसर आप सभी कमेंट कर सकते हो, ठीक है। लगातार सारे क्वेश्चन भी बताते रहो, ठीक है। सारे क्वेश्चनों के आंसर आप सभी लोग लगातार बताते रहो। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या बनना है, उसको देखिए आप सभी। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। देखिए क्या क्वेश्चन है, देखिए आप सभी। देखिए गाइस, पहला क्वेश्चन काफी जबरदस्त क्वेश्चन है, एक नंबर क्वेश्चन है। वह विटामिन जो गर्म करने पर नष्ट हो जाता है, वह विटामिन कौन सा है गाइस, ठीक है। विटामिन सी है जो गर्म करने पर नष्ट हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, सॉरी बी करेक्ट है यहाँ पर, विटामिन सी, ठीक फ्रेंड्स, याद रखेंगे आप सभी। सेकेंड क्वेश्चन क्या है, प्रोटीन किससे बना होता है? प्रोटीन जो गाइस बना होता है वो किससे बना होता है? तो सेकेंड का राइट है ऑप्शन नंबर सी, अमीनो अम्ल से। अमीनो अम्ल से प्रोटीन बना होता है, याद रखेंगे आप सभी। जी फ्रेंड्स, हमसे भी आगे तीसरे प्रश्न पर, सी ओ टू गैस की प्रकृति क्या होती है? सी ओ टू गैस की प्रकृति क्या होती है? तो तीसरे का करेक्ट है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, अम्लीय, ठीक फ्रेंड्स, कार्बन डाइऑक्साइड अम्लीय। अगला प्रश्न जानिए आप सभी, क्या क्वेश्चन है, फोर क्वेश्चन क्या है, सारे क्वेश्चन आप सभी बताते रहो। वायुमंडलीय दाब का मात्रक क्या है? वायुमंडलीय दाब का मात्रक की बात हो रही, तो करेक्ट है यहाँ पर option number B, barometer. B correct बनना है यहाँ पर, बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब का मात्रक है, सॉरी मापक है। अलेवन क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे भी जानिए, ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है। ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन है। एटॉमिक नंबर इसका एक होता है गाइस, ठीक, याद रखेंगे आप सभी। वायुमंडल में नाइट्रोजन का प्रतिशत क्या है? वायुमंडल में नाइट्रोजन का प्रतिशत क्या है? तो सिक्स का करेक्ट है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, अठहत्तर परसेंट। यूरिया में गाइस छियालीस परसेंट पाए जाते हैं, बट जबकि वायुमंडल में अठहत्तर परसेंट पाया जाता है, ठीक है, याद रखेंगे सभी नाइट्रोजन, ठीक है। एटॉमिक नंबर इसका क्या होता है, सेवन होता है, याद रखेंगे। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सेवन होता है। अक्रिय गैसों की खोज किसने की थी? तो सेवन का करेक्ट है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, रैमजे ने। रैमजे ने अक्रिय गैसों की खोज की थी, याद रखेंगे आप सभी। एट क्वेश्चन ऐसे क्या है, चट्टानों पर उगने वाला पौधा कहलाता है। चट्टानों पर उगने वाला पौधा गाइस क्या कहलाता है? एट का करेक्ट है यहाँ पर option number A, xerophytes. Xerophytes कहलाता है चट्टानों पर उगने वाला पौधा। अगला प्रश्न देखिए आप सभी, एट क्वेश्चन क्या है, कंप्लीट हो गया। नाइन क्वेश्चन क्या है देखिए, देखिए गाइस नाइन क्वेश्चन ऐसे क्या है, गोबर गैस, गोबर पर उगने वाला कवक है। गोबर पर उगने वाला कवक कौन सा होता है गाइस? नाइन का करेक्ट है यहाँ पर option number D, chlorophyll. Chlorophyll guys गोबर पर उगने वाला कवक होता है। टेंथ क्वेश्चन जानिए आप सभी क्या है, देखिए क्या क्वेश्चन, मरुस्थल में उगने वाला पौधा कहलाता है। मरुस्थल में उगने वाला पौधा क्या कहलाता है? तो टेंथ का करेक्ट यहाँ पर क्या बनना है, ऑप्शन नंबर ए, जीरोफाइट्स। ठीक फ्रेंड्स, मरुस्थल में उगने वाला पौधा क्या कहलाता है? जीरोफाइट्स कहलाता है, याद रखेंगे आप सभी। अगला प्रश्न जानिए, अलेवन क्वेश्चन है क्या है, भूमि पर पाया जाने वाला प्रथम पौधा है। भूमि पर पाया जाने वाला प्रथम पौधा कौन सा है? अलेवन का राइट है यहाँ पर option number C bryophytes. Bryophytes भूमि पर पाया जाने वाला प्रथम पौधा है। ट्वेल्व क्वेश्चन क्या है, एक ग्राम वसा से ऊर्जा उत्पन्न होती है कितने कैलोरी? एक ग्राम वसा जो होती है उससे कितने कैलोरी वसा ओ सॉरी कितने कैलोरी उष्मा उत्पन्न होती है, ऊर्जा उत्पन्न होती है? तो ट्वेल्व का करेक्ट यहाँ पर क्या है? Option number B nine point three, nine point three kilo calorie ऊर्जा उत्पन्न होती है एक ग्राम वसा से। चांदी की चमक को क्या, चांदी की चमक को काला कर देता है, कौन काला कर देता है? तो थर्टीन का करेक्ट जानिए क्या है, option number A ozone gas. Ozone gas चांदी की चमक को काला कर देता है, याद रखेंगे आप सभी। तंबाकू में विषैला पदार्थ क्या है? तंबाकू में विषैला पदार्थ कौन सा होता है गाइस? फोर्टीन का करेक्ट यहाँ पर क्या है? Option number A nicotine. Nicotine होता है, याद रखेंगे आप सभी, निकोटीन तंबाकू में विषैला पदार्थ है। दूध में उपस्थित प्रोटीन होता है, कौन सा उपस्थित प्रोटीन होता है? तो फिफ्टीन का करेक्ट है यहाँ पर option number B casein. Casein नामक प्रोटीन दूध में उपस्थित होता है, बी यहाँ पर भी करेक्ट है। सिक्सटीन क्वेश्चन ऐसे क्या है, कॉफी में उत्तेजित पदार्थ होता है। कॉफी में उत्तेजित पदार्थ कौन सा होता है? तो सिक्सटीन का करेक्ट है option number C caffeine. Coffee में कैफीन उत्तेजित पदार्थ होता है, याद रखेंगे आप सभी। चाय में उत्तेजित पदार्थ कौन सा होता है? चाय में चाय में गाइस उत्तेजित पदार्थ कौन सा होता है? तो सेवनटीन का राइट है थीन। ठीक फ्रेंड्स, थीन होता है, याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। एटीन क्वेश्चन क्या है, तारपीन का तेल प्राप्त होता है। तारपीन का जो गाइस तेल होता है किससे प्राप्त होता है? तो एटीन का करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी चीड़ के पेड़ से, चीड़ के पेड़ से, याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है यहाँ पर। कुनैन किससे प्राप्त होता है? कुनैन किससे प्राप्त होता है? तो जानिए यहाँ पर नाइनटीन का करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए सिनकोना की छाल से, सिनकोना की छाल से गाइस कुनैन प्राप्त होता है। ट्वेंटी क्वेश्चन ऐसा क्या बना है, ऑटोमोबाइल के हाइड्रोक्लोरिक ब्रेक का कार्य करता है। तो इसका करेक्ट क्या बना है ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर बी पास्कल के नियम पर, बी राइट यहाँ पर पास्कल के नियम पर। ट्वेंटी वन क्वेश्चन क्या, दिया सलाई में प्रयोग किया जाता है, क्या प्रयोग किया जाता है? ट्वेंटी वन का करेक्ट है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए लाल फास्फोरस, लाल फास्फोरस दिया सलाई में यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन जानिए ट्वेंटी टू क्वेश्चन क्या है, उत्प्लावनता का सिद्धांत किसने दिया था? उत्प्लावनता का सिद्धांत किसने दिया था? इसका करेक्ट है ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर बी आर्किमिडीज ने, बी करेक्ट है यहाँ पर आर्किमिडीज गाइस। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन ऐसे क्या है, क्वासियोरकर और मरासमस की बीमारी होती है, क्वासियोरकर और मरासमस की बीमारी होती है। ट्वेंटी थ्री का करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी प्रोटीन की कमी से, किससे? प्रोटीन की कमी से।
ट्वेंटी फोर क्वेश्चन क्या है, मानव द्वारा संश्लेषित पहला रेशा था। मानव द्वारा संश्लेषित पहला रेशा कौन सा था? ट्वेंटी फोर का करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी नायलॉन। लगातार सारे क्वेश्चन आप भी कमेंट करते रहो, ठीक है, नायलॉन। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन क्या, सेल्यूलोज से बना कृत्रिम रेशा कहलाता है। सेल्यूलोज से बना कृत्रिम रेशा कहलाता है। ट्वेंटी फाइव का करेक्ट है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए रेयान। क्या कहलाता है? रेयान, ठीक, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन क्या है, जीवांशम की उम्र ज्ञात की जाती है। जीवांशम की उम्र किससे ज्ञात की जाती है? ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट है option number A radio carbon dating से। रेडियो कार्बन डेटिंग से ए करेक्ट है यहाँ पर। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन क्या है, पुरानी चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए क्या यूज किया जाता है? पुरानी चट्टायु पुरानी चट्टानों की आयु का आकलन किया जाता है, यानी आयु का ज्ञात किससे किया जाता है? तो यूरेनियम कार्बन डेटिंग से। बी करेक्ट है यहाँ पर, ट्वेंटी सेवन का बी करेक्ट है, यूरेनियम कार्बन डेटिंग, ठीक गाइस याद रखेंगे आप सभी। अगला क्वेश्चन क्या है, ट्वेंटी एट क्वेश्चन क्या है, सोडा वाटर के लिए प्रयुक्त गैस है। सोडा वाटर जो होता है उसके लिए प्रयुक्त गैस कौन सी है? ट्वेंटी एट का करेक्ट है option number C C O two, यानी कार्बन डाइऑक्साइड। याद रखेंगे आप सभी carbon dioxide. Twenty nine question क्या है, जानिए आप सभी, बायोगैस का महत्वपूर्ण घटक है। क्या गैस घटक है गाइस? ट्वेंटी नाइन का राइट है यहाँ पर option number A methane. Methane biogas का घटक है, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है यहाँ पर। थर्टी क्वेश्चन क्या है, गोबर गैस से प्राप्त होने वाली गैस है, मीथेन है। गोबर गैस से प्राप्त होने वाली गैस कौन सी गैस? मीथेन है, याद रखेंगे आप सभी। थर्टी वन क्वेश्चन क्या है, गोबर गैस का संयंत्र गोबर गैस संयंत्र का आविष्कार किसने किया? प्रवर्तक कौन थे फ्रेंड्स गोबर गैस के? थर्टी वन का करेक्ट है option number A C B Desai. याद रखेंगे आप सभी सी बी देसाई गोबर गैस के प्रवर्तक थे। रेफ्रिजरेटर का आविष्कार किसने किया था? रेफ्रिजरेटर फ्रिज, ठीक, आविष्कार किसने किया था? तो थर्टी टू का करेक्ट यहाँ पर क्या निकल है? Option number B James Harrison. James Harrison right है यहाँ पर। थर्टी थ्री क्वेश्चन क्या है, रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए प्रयोग किया जाता है। रेफ्रिजरेटर को जल का ठंडा करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो थर्टी थ्री का करेक्ट है यहाँ पर option number D ammonia gas, ठीक है, अमोनिया गैस प्रयुक्त की जाती है। आप सभी कमेंट कर सकते हो अमोनिया गैस का फार्मूला क्या होता है गाइस, ठीक है, कमेंट करके बता सकते हो अमोनिया गैस का फार्मूला क्या होता है। मानव मस्तिष्क तथा सिर का अध्ययन संबंधित शाखा है। मानव मस्तिष्क तथा सिर अध्ययन संबंधित शाखा है कौन सी है? तो थर्टी फोर का करेक्ट है option number A phrenology, A correct है यहाँ पर फ्रेनोलॉजी। थर्टी फाइव क्वेश्चन क्या है, कैप्सूल का आवरण बना होता है। कैप्सूल का गाइस आवरण होता है किससे बना होता है? बी और सी दोनों ऑप्शन सही है। मंड से, स्टार्च से। सबसे सबसे अधिक मंड यानी स्टार्च किसमें पाया जाता है? एक ही नाम है दोनों, ठीक है, मंड या फिर स्टार्च। सबसे अधिक आलू के पौधों में पाया जाता है मंड यानी स्टार्च, ठीक फ्रेंड्स। थर्टी सिक्स क्वेश्चन क्या है, सामान्य आंख के लिए दूर बिंदु कितना होता है? सामान्य आंख के लिए दूर बिंदु कितना होता है? तो थर्टी सिक्स का करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी अनंत, याद रखिए ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है यहाँ पर।
पीडीएफ फाइल आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, आप सभी वहां से डाउनलोड करें। मानव नेत्र की स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है कितनी होती है? पच्चीस सेंटीमीटर होती है, याद रखें आप सभी, सी करेक्ट है यहाँ पर पच्चीस सेंटीमीटर। थर्टी एट क्वेश्चन क्या है, सेकेंडरी लोलक का आवर्तकाल होता है। सेकेंडरी लोलक का आवर्तकाल का इस कितना होता है? तो थर्टी एट का करेक्ट है दो सेकेंड, याद रखें आप सभी दो सेकेंड होता है सेकेंडरी लोलक का आवर्तकाल। थर्टी नाइन क्वेश्चन क्या है, मनुष्य कौन सी तरंगे नहीं सुन सकता? मनुष्य कौन सी तरंगे नहीं सुन सकता? थर्टी नाइन का करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी, पराश्रव्य तरंगे मनुष्य कभी नहीं सुन सकता, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। फोर्टी क्वेश्चन क्या है, अम्लों का राजा कहलाता है। अम्लों का राजा गाइस कौन कहलाता है? तो फोर्टी का करेक्ट यहाँ पर निकल रहा है option number B, H two S O four यानी तेजाब, ठीक है, यानी सल्फ्यूरिक अम्ल, H two S O four, याद रखेंगे आप सभी H two S O four अम्लों का राजा कहलाता है। आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है, बुढ़ापे में कौन सी ग्रंथि लुप्त हो जाती है? बुढ़ापे में कौन सी ग्रंथि लुप्त हो जाती है? तो थाइमस ऐसी ग्रंथि जो गाइस बुढ़ापे में लुप्त हो जाती है। डी करेक्ट है आप बनना है राइट आंसर। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही, जय हिंद।